होटल जैसा पिंक सॉस पास्ता कैसे घर पे बनाते हैं, उसका तरीका मैंने इस वीडियो में दिखाया है। स्टेप बाय स्टेप और पूरी रेसिपी दिखाई है, जिससे हर चीज़ आप घर पे बनाएँ, किसी भी चीज़ का टेंशन नहीं लें, मैं हूँ ना।
अगर आपने pasta की ये वाली वैरायटी ट्राई नहीं की है तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
पिंक सॉस पास्ता बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में हम पानी गर्म करेंगे, फिर हम इसमें चार टमाटर डाल देंगे। हमें टमाटर को तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे उबाल लेना है। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस टमाटर के जो ऊपर का छिलका है वो निकल जाए उतना ही आप इसे पका लें। तो आप चाहिए तो पैन को कवर कर दें ताकि ये जल्दी पक जाए। दो से तीन मिनट बाद आप देखेंगे कि टमाटर जो है यहाँ पे स्किन से अलग होने लगा है, मतलब स्किन टमाटर से अलग होने लगा है। तब हम यहाँ पे टमाटर को निकाल लेंगे। तो गैस को यहाँ पे बंद कर दें और इसे एक बर्तन में निकाल दें। आप चाहिए तो टमाटर को बर्फ़ वाले पानी में भी डाल सकते हैं, उससे भी छिलका आसानी से निकल जाता है, लेकिन यहाँ पे हमने इसे सॉफ्ट कर लिया है तो छिलका आराम से निकल जाएगा। अब हम pasta उबाल लेते हैं। तो उसके लिए बर्तन में पानी गर्म करें। तो हम यहाँ पे एक बर्तन में डेढ़ लीटर पानी गर्म करेंगे। जैसे ही पानी गर्म हो जाएगा हम इसमें आधी छोटी चम्मच नमक और एक छोटा चम्मच कुकिंग ऑयल या फिर ऑलिव ऑयल डाल दें। pasta में ऑलिव ऑयल ज़्यादा अच्छा फ्लेवर लाता है, तो अगर आपके पास है तो वो डालें। फिर हम इसमें दो कप pasta डाल देंगे। किसी भी शेप का pasta आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। pasta डालने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर दें और इसे तब तक उबालें जब तक ये अच्छे से पक नहीं जाए। pasta उबालते वक्त आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इसे हंड्रेड परसेंट नहीं पकाना है, थोड़ा सा कम पकाए। अगर आप इसे पूरा पका लेंगे ना तो जब आप इसे सॉस में डालेंगे तो ये थोड़ा सा ऐसे टूटने लगेगा। अगर आप इसे थोड़ा सा कम पकाएंगे तो इसका जो क्रंच है वो बना रहेगा और pasta दिखने में भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो 85 टू 90 परसेंट ही आप इसे पकाएं। तो यहाँ पे pasta उबल गया है, गैस को बंद किया मैंने और अब हम इसे छान लेंगे। तो ध्यान रहे कि pasta को छानने के बाद ठंडे पानी वगैरह से नहीं धोएं, बस इसे ऐसे स्ट्रेनर से निकाल के और अलग रख दें। आप इसके ऊपर तेल वगैरह नहीं डालें, ये चिपकते नहीं है। तो यहाँ पे pasta को मैंने छान लिया है। वैसे pasta जब बनाए ना तो सॉस वगैरह गैस के दूसरे साइड बनाते रहें ताकि गर्म pasta उबला हुआ उसमें डाल देंगे तो वो अच्छे से मिक्स हो जाता है। तो यहाँ पे ये जो टमाटर है वो ठंडा हो चुका है, तो अब हम इसका छिलका निकाल लेंगे और इसके बाद इसे ब्लेंड कर लेंगे। तो ब्लेंड करने के पहले टमाटर का छिलका निकाल लें और इसके बाद इसे ब्लेंड कर लें। तो ये वाला जो प्योरी है ना वो आप किसी भी करी में इस्तेमाल कर सकते हैं, red sauce pasta में इस्तेमाल करें, सब में ये ऐसे ही यूज़ होता है। तो यहाँ पे टमाटर को हमने ब्लेंड कर लिया है। तो ये हमारी टमाटर की प्यूरी बनके तैयार हो गई है। अब हम बना लेते हैं वाइट सॉस। तो वाइट सॉस बनाने के लिए एक दूसरे पैन में आप बटर डाल दें, एक चम्मच बटर डालें। बटर डालने के बाद हम इसे हल्का सा मेल्ट कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें मैदा डाल देंगे। तो एक चम्मच बटर के लिए तीन चम्मच मैदा का इस्तेमाल करें। मैदा डालने के बाद इसे ऐसे एक से डेढ़ मिनट के लिए धीमी आंच पे भून लें। जैसे ही मैदे से अच्छी खुशबू आने लगेगी और इसका कलर चेंज हो जाएगा तो अब हम इसमें डाल देंगे दूध। तो यहाँ पे मैं एक गिलास दूध डाल देती हूँ। गर्म दूध का इस्तेमाल नहीं करें, रूम टेम्परेचर पे या फिर ठंडा दूध डालें इसमें। गर्म दूध डालने पे मैदे के लम्स पड़ने लगेंगे इसमें।
ठंडा दूध डालने से टेम्परेचर मेंटेन रहता है और मैदे की गांठ नहीं पड़ती है, मतलब मैदों को गुठली बनने से रोकता है। तो यहाँ पे मैंने इसे ऐसे मिला दिया। ये देखिए, जैसे ही आप इसे मिक्स करना शुरू करेंगे ना, सारे ऐसे लम्स जो है वो निकल जाएंगे फटाक से। तो वाइट सॉस बनाते वक्त आपको क्या करना है कि नॉर्मल दूध या फिर ठंडा दूध डालना है। अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स, एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच हम इसमें ऑरिगेनो डाल दें। अगर आपके पास पिज़्ज़ा मिक्स है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। मिला दें इसे, नमक इसमें नहीं डालना है। आप चाहिए तो थोड़ा सा इसमें चीज़ डाल सकते हैं, लेकिन चीज़ अगर आप डाल रहे हैं ना तो इस सॉस को आपको तुरंत इस्तेमाल करना है, नहीं तो ये थिक होने लगेगा। मैंने यहाँ पे चीज़ नहीं डाला है और ये हमारा वाइट सॉस जो है वो बन के तैयार हो गया है। तब हम इसे हटा के रख देंगे और अब हम चलते हैं फाइनल pasta बनाने का प्रोसेस में। इस सॉस में अगर आपने उबला हुआ pasta डाल दिया तो ये बन जाएगा आपका white sauce pasta. तो अभी हम बनाने जा रहे हैं पिंक सॉस पास्ता। तो उसके लिए मैं एक पैन में एक चम्मच बटर ले लूँगी। इसके साथ हम इसमें दो चम्मच तेल डाल देंगे। आप इसमें ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल करें, उसमें pasta का फ्लेवर ज़्यादा इन्हेंस होता है। तो pasta बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा लहसुन लिया है। इसके साथ मैंने पीले वाले शिमला मिर्च, लाल वाले शिमला मिर्च, हरा शिमला मिर्च, ब्रोकली और प्याज लिया है। सबको मैंने एक डिज़ाइन में काटा है। आप इसमें ब्रोकली और कलरफुल शिमला मिर्च को हटा सकते हैं, बस प्याज और हरा शिमला मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। तो जैसे ही बटर मेल्ट हो जाएगा ना, हम इसमें ये लहसुन डाल देंगे और इसे अच्छे से पका लेंगे। pasta में बर्न गार्लिक का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, तो पहले बटर में ऐसे लहसुन को पका लें और उसके बाद इसमें बाकी की सब्जियां डालें। तो जैसे ही लहसुन का कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा, हम इसमें प्याज डाल देंगे और प्याज को आधे मिनट के लिए ऐसे भून लें। प्याज का कलर जैसे ही पिंक हो जाएगा, आप इसमें बाकी की सब्जियां डाल दें जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसा कि मैंने बताया कि ब्रोकली और कलरफुल शिमला मिर्च को आप स्किप कर सकते हैं, सिर्फ हरा शिमला मिर्च और प्याज डालें। तो इन सब्जियों को हमें आधे मिनट के लिए भून लेना है। तो थोड़ा सा नमक डाल दें ताकि ये जल्दी पक जाए। ध्यान रहे कि pasta को उबालने में भी हमने नमक डाला है, तो नमक का इस्तेमाल आपको हर जगह हिसाब से करना है। जैसे ही सब्जियों का कच्चापन दूर हो जाएगा, मतलब थोड़ी सॉफ्ट दिखने लगेगी, तभी हमें इसमें टमाटर की प्यूरी डालना है। तो टमाटर को हमने पहले से ब्लेंड करके रखा है, ये टमाटर की प्यूरी डाल दें। रेडीमेड टमाटर की प्यूरी में बहुत अच्छा टेस्ट नहीं आता है, इसलिए मैं सजेस्ट करूँगी कि आप ये होममेड बनाएं। इसके बाद हम इसमें एक छोटा चम्मच ऑरिगेनो, एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स और एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर फिर से डालेंगे। मिला दें इन सबको। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच टमाटो केचप। टमाटो केचप से ये बिल्कुल मीठा नहीं होगा क्योंकि हमने इसमें चिली फ्लेक्स यूज़ किया है, ब्लैक पेपर पाउडर यूज़ किया है, तो मीठा बिल्कुल नहीं होगा, इस बात से आप बेफिक्र रहें। टमाटो केचप इसके टेस्ट को इन्हेंस करता है और कलर अच्छा लाता है। तो अगर आपको red sauce pasta खाना है ना, तो यहाँ पे आप उबला हुआ pasta डाल दें। तो यहाँ पे मैंने आपको वाइट सॉस भी बता दिया, रेड सॉस भी बता दिया। अब ये दोनों सॉस को जब हम मिलाएंगे तो क्या बनेगा, पिंक pasta. तो यहाँ पे ये पूरा वाइट सॉस डाल दिया मैंने। जैसे ही दोनों कलर मिक्स होने शुरू होगी, इसका कलर जो है वो चेंज होने लगेगा, मतलब ये पिंकिश कलर में आ जाएगा। इसी वजह से इसका नाम जो है वो पिंक सॉस पास्ता है। तो यहाँ पे इसे मैंने मिला दिया। नमक डाल दें थोड़ा सा, ध्यान रहे नमक हमने पहले भी डाला है तो नमक हिसाब से डालें। नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिला दें।
अब जब हम इटालियन कुजिन बना रहे हैं तो चीज़ तो डालना बनता है इसमें। तो मैं बहुत ज़्यादा चीज़ का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, मैंने बस यहाँ पे इतना चीज़ डाला और इसे ऐसे सॉस में मिक्स कर दें। चीज़ इसमें ऑप्शनल है, लेकिन चीज़ डालेंगे तो इसका टेक्सचर जो है वो एकदम रेस्टोरेंट जैसा आएगा। तो यहाँ पे चीज़ को मैंने मेल्ट कर लिया है। अब हम इसमें ये उबला हुआ pasta डाल देंगे। नमक वगैरह नहीं डालना है, नमक हमने पहले ही डाल दिया है। तो pasta डालने के बाद इसे ऐसे मिला दें। कोई भी pasta बनाते वक्त चाहे वो वाइट सॉस बनाए या रेड सॉस बनाए, उसमें सॉस की क्वांटिटी ज़्यादा रखें और pasta की कम, तभी वो खाने में और दिखने में ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पे हमारा चीज़ जो है वो मेल्ट हो गया है और pasta दिखने में बहुत बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है। तो बस अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो सर्व करने के लिए आप इसे फटाफट सर्व करें, अगर ये ठंडा हो जाएगा तो खाने में बहुत ज़्यादा मज़ा नहीं आता है। तो ये हमारा पिंक सॉस पास्ता बनके तैयार हो गया है। सर्व करने के पहले आप इसके ऊपर थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो और चीज़ डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ये चिली फ्लेक्स डाल दिया, थोड़ा सा ऑरिगेनो डाल दिया। अगर आपको इसे और ज़्यादा चीज़ी बनाना है तो थोड़ा सा चीज़ आप इसके ऊपर ग्रेट कर सकते हैं। तो ये हमारा सुपर टेस्टी रेस्टोरेंट से भी अच्छा पिंक सॉस पास्ता बनके तैयार है। आप इसे ट्राई करें, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। अगर आज की रेसिपी आपको ट्राई करने के बाद पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।